नमस्कार दोस्तो मेरा नाम है निलत्पॉल और आप देखरी टेकीजी हिंदी दोस्तो आज आन देखेंगे किसी भी पूरानों डॉकॉमेंट को कैसे Microsoft ओवाट के जरिये रिप्यार कर सकते हैं देखिए ये एक पूराना डॉकॉमेंट है इस डॉकॉमेंट को मैं आपके सामने मैं रिप्यार करूंगा Microsoft ओवार के जरिये और इस डॉकॉमेंट को मैं एकदम नया बनाऊंगा तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं देखिए मैंने वाट को ओपन करता हूं वाट को ओपन करने के साथ साथ मैं फाइल का उपर प्लिक करता हूं और ब्लैंक डोकॉमेंट को open करता हूं, बलैंक डोकॉमेंट को open करने के बात आपको जाना पढ़ेगा insert का उपर और यहां पर जो पिक्टर आपशन है insert picture का उपर मैं लिक करता हूं, क्लिक करने के बाद यहां पर दो आपशन दिखाई सकते रहा है दिवाइस ओर ऑन-लाइन पिक्चर यह डिवाइयस मेरा कॉंपिटर को एक्सेस को उपर पड़ा है तो मैं सब्सक् disposos क्लिक으니까 करता हूं कुक्स कांदर मैं de best front करूंगा क्यूंकि मेरा जो 닉कोमेंत वो daytime का ऊपर है और यहां पर देखिए यह जो इसको श्लेट करने के बाद इंसर्ट के उबाद क्लिक करता हूं और देखिए यह डॉकॉमेंट यहां पर ऑगाए हुगा हो गया है अघर आप चाहे तो इसको आप कुछ यहांपे चेंज भी कर सकते हैं आपका डॉकॉमेंट के हिसाब से देखिए इस अप्वसान को राखता तो इसलिए मैं जाओंगा तो मैं जाओंगा लेयॉट का उपर लेयॉट का उपर जाने के बाद यहां पर इस इमेज को सिलेट करने के साथ साथ यहां पर रैप टेक्स का उपर क्लिक करता हूं क्लिक करने के बाद मैं यहां पर थू अप्शन को सिलेट करता हूं और पोजिश बीजागा में मूब कर सकते हैं, देखिए मैं इस image को किसी भी जागा के उपर मूब कर रहा हूँ और यह successfully move हो रहा है, तो मैं इस image को इस page का उपर मैं resize करता हूँ, जहाँ यह अच्छे लगे, देखिए इसको मैंने अब उसी तरह है, जैसे मैंने आपको पहले दिखाया था, तो इसका उपर मैं क्लिक करने के बाद layout का उपर आपको जाना पड़ेगा picture format का उपर, दिखिए आप देख पड़ा है, यहाँ पे format picture का option right side में दिखाई दे रहा है, दोस्तों अगर आपको यह format picture बाला option ने दिखाई दे रहा है, तो आपको जाना पड़ेगा इस format picture का उपर, और जाने के बाद यहाँ पे जो छोटा सा एक format picture का arrow mark आपको दिखाई दे रहा है इस पे आपको क्लिक करना पड़ेगा इस पे क्लिक करने के साथ-साथ यहां पे format picture का option यहां पे दिखाई देगा और यहां पे picture को आपको select करना पड़ेगा picture को select करने के साथ-साथ आपको यहां पे sharpness, brightness और contrast का तीन option दिखाई देगा तो मैं पहले इसको sharpness को थोड़ा से increase करता हूँ और आपको दिखाता हूँ इसका क्या change हो रहा है देखिए मैंने इसको थोड़ा से sharpness को increase करके 42% के रखता हूँ और brightness को थोड़ा से increase करता हूँ और देखता हूँ इसका quality क्या change हो रहा है या नहीं देखिए brightness को मैं थोड़ा से increase करके 33% का उपर रखता हूं और contrast को भी थोड़ा से increase करता हूं देखिए contrast को भी मैंने increase करता हूं इसको थोड़ा से zoom करता हूं और इसको देखने में सही लगे इसके बाद मैंने sharpness को और थोड़ा से increase करता हूँ, नहीं इसको increase ही करना पड़ेगा, देखिए ये काफी सही हो चुका है, लेकिन इसका जो side में जो border था ओ अभी clear नहीं हुआ है, तो इसको clear करने के लिए मैं जाओंगा insert का उपर, insert का उपर जाने के बाद मैं shapes का उपर क्लि shapes को आपको लेना पड़ेगा, तो यहाँ पर मैंने इस rectangle को use करता हूँ, use करने के बाद यहाँ पर इस border का उपर इस rectangle area यहाँ पर create करता हूँ, देखिए इस तरह एक rectangle area मैंने create किया, create करने के साथ साथ आपको यहाँ पर save format option को उपर जाना पड़ेगा, अगर यहाँ पर automatic appear न कालर को स्लेट करना पड़ेगा से होसे साथ साथ यहार पर देखिए आउटलाइन एक ब्लैकक के दिख्वाइद रहा है तो उसको मीटाने के लिए你說 आपको जाना पड़ेगा सेप आउटलाइन कऊ अपर तो सेप आउगरन को क्लिक करता हूं और यहार थीम कालर चूज करना पड़ेगा white और देखिए यहाँ पे जो पहले black option यहाँ पे था वो यहाँ पे मिट चुका है इस तरह मैं सभी black color को यहाँ पे मिटाता हूं और इस document को सही करने के कोशिस करता हूं तो जल्दी से आप देखिए मैं इसको मिटाता हूं तो इसको मिटाने के लिए आपको एक shortcut बदता हूं आपको इस shape का उपर क्लिक करने के साथ साथ Ctrl C को एक साथ copy and paste करता हूं और इस shape को सही जगा में मैं प्लेस करता हूं देखिए दोस्तों इस document को मैं सही कर चुका हूं और आप देख पार है यह पहले से कितने अच्छा हुआ है तो इसको जो पहला document था उसको मैंने एक बड़ आपको देखाता हूं देखिए यह था पुराना document और यह नया document है जो मैंने रिप्यार किया हूं दोस्तों आप चाहें तो इससे भी आच्छा रिप्यार कर सकते है तो इसको सेप करने के लिए मैं इसको maximize करता हूं इस document को सेप करने के लिए मुझे जाना पड़ेगा फाइल का उपर फाइल का उपर क्लिक करने के बाद मैं जाओंगा और इसका जो लोकेशन आप देख पार है यह डेस्टोप का उपर सेप हो जाएगा और यहां पर सेब एज टाइप जो format मैं चुछ करता हूं वो PDF PDF format का उपर मैं इसको सेप करना चाहता हूं उसके बाद क्लिक करता हूं और यहां पर यह बोल रहा है इस नेम का उपर आवलेड है तो इसको मैंने चेंज करके डाक मेंट वान रखता हूं और इसके बाद सेब करता हूं कि सेब करने के साथ इे डेस्टॉप का उपर सेब हो जाएगा और आप देख पा रहा है यहां पे यह document ओपन हो चुका है automatically और यह PDF का उपर सेब हो चुका है तो देखिए दोस्तों यह document successfully सेब हो चुका है तो दोस्तों इस तरह आप भी आपका पूराना डॉकुमेंट को नया डॉकुमेंट में कॉनभार्ट कर सकता है वह भी Microsoft Word का उपर इस वीडियो में इतना ही अगर वीडियो आच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ वीडियो को दोस्तों के साथ सेर भी कीजिए थैंकियो दोस्तों फिर से मुलकात होगा इस तरह एक नया वीडियो में तब तक के लिए बुडबाई जाए हिंद